हेलो एवरीवन, मेरा नाम है sunil adhikari. आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। BBA ke career options के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा सा ये लॉन्ग वीडियो होगा, लेकिन हर एक बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है जो कि BBA करने की सोच रहा है, कर रहा है या फिर कंप्लीट हो चुका है। आज का वीडियो हमने दो बेसिकली मेन पोर्शंस में डिवाइड कर रखा है। पहले हम आपको जानकारी देंगे जिन बच्चों को भी आगे पढ़ना है, मतलब BBA कर कर मन नहीं भरा है, हमें आगे और पढ़ना है, इतनी जल्दी हमें जॉब की अभी नहीं है, हायर स्टडी के कौन से बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन है वो बताने वाला हूं। हायर स्टडी को भी तीन पोर्शंस में डिवाइड करा है, कौन से डिग्री कोर्सेज है, सर्टिफिकेशन कोर्सेज हैं, स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज है, सबके बारे में आपको बताने वाला हूं। और दूसरा इंपॉर्टेंट पोर्शन हमारा होने वाला है जॉब का। सर पढ़ लिया जितना पढ़ना था, अब हमें डायरेक्टली जॉब करनी है, तो कौन-कौन से एरियाज हैं जहां पर हमें जॉब करनी है वो बताने वाला हूं। शुरुआत से लेकर एंड तक देखना है, वीडियो कंपलसरी है अगर आपको मैनेजमेंट फील्ड में कैरियर बनाना है। चलिए बच्चा स्टार्ट करेंगे वीडियो। सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं हम, हायर एजुकेशन। आगे हमें पढ़ना है सर डिग्री कोर्सेज, जैसे कि BBA एक डिग्री कोर्स है, तो मास्टर्स करना है या फिर कोई अच्छा कोर्स करना है, उसके लिए कौन से अच्छे कोर्सेज अवेलेबल हैं। देखिए सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट सब आपका और मेरा चाहिए था, एमबीए कोर्स आप कर सकते हैं। एक ऑब्वियस सी चॉइस बनती है अगर आप BBA बीएमएस कर रहे हैं तो मैनेजमेंट को आप एडवांस लेवल पे, मास्टर्स लेवल पे पढ़ना चाहते हैं और एमबीए से बढ़िया हमारे पास कैरियर ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है इंडिया में, तो आप एमबीए या फिर उसी के सिमिलर लाइन में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कर सकते हैं मैनेजमेंट में। पीजीडीएम आप एक साल में भी कंप्लीट कर सकते हैं, एमबीए आपका दो साल का प्रोग्राम होता है। जिस स्पेशलाइजेशन से आपने BBA करा था सेम वही स्पेशलाइजेशन आप एमबीए या फिर पीजीडीएम में रख सकते हैं, या फिर स्पेशलाइजेशन को चेंज भी कर सकते हैं फ्रीली, कोई रिस्ट्रिक्शन आप में इंपोज नहीं करता है। आप अपनी पसंदीदा स्पेशलाइजेशन से एमबीए और पीजीडीएम कर सकते हैं। दोनों ही मैनेजमेंट फील्ड में कैरियर बनाने के लिए परफेक्ट कोर्स हैं। Is that make sense? Clear हो पा रहा है? सेकंड जो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन है वो है एमकॉम का। कई बच्चों को रिसर्च फील्ड में कैरियर बनाना है, कई बच्चों को टीचिंग सेक्टर में कैरियर बनाना है, तो उनके लिए एमकॉम परफेक्ट है। एमकॉम आप बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन स्पेशलाइजेशन से कर सकते हैं, काफी किफायती है। एमबीए आपका कम से कम दस लाख के नियर अबाउट का होगा, एमकॉम एक लाख से भी कम में आपका एमकॉम कंप्लीट हो जाएगा। तो आप सस्ता किफायती मास्टर्स प्रोग्राम के अगर आप सर्च कर रहे हैं तो एमकॉम एक परफेक्ट चॉइस आपके लिए रहेगा। अच्छा, कई बच्चों को ये कंफ्यूजन है, कई बच्चों को ये नॉलेज नहीं है, आप BBA का स्टूडेंट एमसीए के लिए एलिजिबल है। जी हाँ, बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो विदाउट मैथमेटिक्स, विदाउट बीसीए भी एमसीए के लिए अलाउ करते हैं, और न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के बाद तो ये बहुत सारे कॉलेजेस मतलब अलाउ करने ही वाले हैं कि आप किसी भी बैकग्राउंड से हो मास्टर्स में कंप्यूटर से रिलेटेड कोर्सेज कर सकते हैं। तो BBA का बच्चा एमसीए जैसे कंप्यूटर रिलेटेड कोर्सेज कर सकता है अगर उसको सॉफ्टवेयर और कोडिंग में अपना कैरियर बनाना है।
आगे अगर मैं बात करूं, जिन बच्चों को लॉ फील्ड में इंटरेस्ट है वो तीन साल का एलएलबी प्रोग्राम कर सकते हैं, जिसके लिए उनको एंट्रेंस एलसेट देना पड़ता है या फिर कोई यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट का स्पेसिफिक एंट्रेंस देना पड़ता है। उसके बाद वो अपना एलएलबी प्रोग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। और ज़्यादा इंटरेस्ट आता है तो एलएलबी करने के बाद दो साल का एलएलएम भी कर सकते हैं। बार काउंसिल से रजिस्ट्रेशन कर कर आप एडवोकेट और लॉयर भी बन सकते हैं फ्यूचर में। टीचिंग प्रेमी, आपको लगता है कि सर अब हमें टीचिंग में अपना कैरियर बनाना है, एक प्रोफेशनल टीचर बनना है, तो बीएड कोर्स आप कर सकते हो। BBA के बाद दो साल का आपका बीएड होता है और मास्टर्स लेवल पे जाने के लिए एमएड कोर्स भी कर सकते हो और स्कूल में इलेवन ट्वेल्थ लेवल पर आप टीच कर सकते हैं। Is that make sense? तो मेरे अकॉर्डिंग, मेरे पर्सनली sunil adhikari के अकॉर्डिंग ये बेस्ट डिग्री कोर्सेज हैं after BBA. अब बात कर लेते हैं प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन कौन से अवेलेबल हैं या अच्छे अवेलेबल हैं जिनको आप कर सकते हैं। मेरी नज़र में जो सबसे फेवरेबल कोर्स हैं जो कि एक BBA ग्रेजुएट को करने चाहिए, वो या तो सीए कर ले, चार्टर्ड अकाउंटेंट के कोर्सेज कर ले, फोर टू फाइव ईयर्स लगते हैं। तीन साल का आपका सीएस का कोर्स आप कर सकते हैं। सीएमए के कोर्सेज भी सेम ड्यूरेशन रहती है, सीएस वाले ही तीन साल। सीएफए आप कर सकते हैं, दो से तीन साल में सीएस, सीएफए अपना कंप्लीट कर सकते हैं और सीएफपी भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। तो अगर आपको फॉरेन ग्लोबल लेवल पे अगर आपको कोई सर्टिफिकेशन कोर्स करना है तो आप सीएफए या फिर सीएफपी के लिए जा सकते हैं। अगर इंडिया में रहकर ही आपको जॉब करनी है और अगर अच्छे कैरियर ऑप्शन सर्च कर रहे हैं तो सी एस सी ए या फिर सीएमए कर सकते हैं। डिफिकल्ट रहते हैं डिग्री कोर्सेज के कंपैरिजन में, ये कोर्सेज काफ़ी डिफिकल्ट रहते हैं, पहले ही आपको इनकी अवेयरनेस होनी चाहिए। अच्छा, किसी के ऊपर अगर आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं अलग से पूरा वीडियो बना दूंगा, चाहे वो M B A, M com, M C A, law, B Ed, C A, C S, किसी के ऊपर भी हो आप कमेंट करिएगा, आपके लिए बहुत ही जल्द मैं वीडियो बना दूंगा पूरा इन डिटेल की उस कोर्स को कैसे परस्यू करना है, कहां से परस्यू करना है, राइट। समझ में आ गया बच्चा? तो ये हमारे पास वेरियस वेरियस क्या हैं, सर्टिफिकेशन कोर्सेज हैं। अच्छा, ये प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन कोर्सेज हैं और आज के टाइम में सीए कोर्स को मास्टर्स का दर्जा दिया जाता है, पीजी कोर्स का दर्जा दिया जाता है, तो मास्टर्स करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है अगर आप ये सर्टिफिकेशन कोर्सेज करते हैं तो। और बहुत ज़्यादा इनका जो इम्पोर्टेंस है, इनका जो सैलरी स्ट्रक्चर है, ये कोर्स करने के बाद काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज आपका हो जाता है। या इनफैक्ट एमबीए वगैरह के लेवल का, मतलब अगर आप एमबीए आईएम से कर लीजिए या फिर आप सीए, सीएमए, सीएफपी कर लीजिए तो इक्वल पैकेज भी देखने को मिलता है आपको। तो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आज के टाइम में इन सर्टिफिकेशन कोर्सेज की। अब बात कर लेते हैं स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज। मान के चलिए आप BBA के बाद पढ़ना नहीं चाहते लेकिन आपको लगता है कोई स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज करना चाहते हैं, तो ये आपके पास लिस्ट है। तो आप डाटा साइंस का बच्चा कोर्स कर सकते हैं, बिजनेस एनालिटिक्स का कोर्स कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट के कोर्सेज कर सकते हैं। ये कोर्सेज हमें वही चूज करने हैं जिस फील्ड में हमारा इंटरेस्ट है, बिना मतलब के फ्रेंड क्या कर रहा है, स्कोप किस में ज़्यादा है, ट्रेंड किसका, उसमें फोकस नहीं करना है। हमेशा फील्ड या अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ही कोई भी फील्ड को आप चूज करें। प्रोग्रामिंग, जिन बच्चों को प्रोग्रामिंग में इंटरेस्ट है वो प्रोग्रामिंग का कोर्स करें, वेब डिजाइनिंग या फिर ऐप डेवलपमेंट का कोर्सेज कर सकते हैं, एनिमेशन और वीएफएक्स के कोर्सेज कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग का कोर्सेज कर सकते हैं, एथिकल हैकिंग के कोर्सेज कर सकते हैं, या फिर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कोर्सेज भी आप कर सकते हैं। हमने भी अभी लॉन्च करा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप एक बार चेकआउट कर लेना। तो बच्चों ये सारे जो कोर्सेज हैं ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही अवेलेबल रहते हैं। आप वेरियस वेरियस वेबसाइट में ये कोर्सेज को चेक ऑन कर सकते हैं, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन का। अच्छा, इन कोर्स की खास बात ये होती है कि ये छः मंथ से लेकर एक साल तक के होते हैं, राइट, या फिर इससे भी कम ड्यूरेशन के होते हैं, तो आपको आइडिया लग जाता है ये फील्ड मेरे लिए है या नहीं है, और फिर इनका जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं या हायर लेवल कोर्सेज हैं उनके लिए आप जा सकते हैं। तो ये BBA के साथ भी कर सकते हैं और BBA के बाद भी आप ये कोर्सेज कर सकते हैं, या फिर मास्टर्स डिग्री लेते हुए भी ये कोर्सेज आप कर सकते हैं। तो ये हैं स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज जिसमें एक BBA के ग्रेजुएट को फोकस करना ही करना है। चलिए फिर आती है बच्चा गवर्नमेंट जॉब के लिए, हो सकता है BBA के बाद गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहें तो ये चार बेसिक गवर्नमेंट जॉब है जो सबसे ज़्यादा प्रेस्टिजियस है, जिसके रिनॉन्ड जॉब्स हैं, राइट। एसएससी का स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की काफ़ी ज़्यादा वैकेंसियाँ निकलती है, सीजीएल की, सीएचएसएल की, एमटीएस की, सीपीओ की, उनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आईबीपीएस होता है बैंकिंग के लिए, अगर आपको वेरियस वेरियस नेशनलाइज्ड बैंक में as a PO, as a clerk, as a specialist officer लगना है तो आईबीपीएस एग्जाम की आपको तैयारी करनी है। रेलवे के लिए आरआरबी की तैयारी करनी है, सिविल सर्विसेज के लिए आपको सी सेट वगैरह की तैयारी करनी पड़ती है। तो ये बेसिकली चार टॉप के गवर्नमेंट जॉब्स है जिनमें से एक की आपको तैयारी करनी है। चारों की तैयारी करने की भूल या गलती मत करिएगा, क्योंकि चारों का सिलेबस बहुत अलग है, पैटर्न बहुत अलग है, माइंडसेट बहुत अलग चाहिए तैयारी करने के लिए, कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा कटथ्रोट है, इसलिए इसमें से कोई एक आपको गवर्नमेंट जॉब चुननी है जिसकी आपको तैयारी करनी है after BBA. ठीक है, चलिए जो बच्चे जॉब करना चाहते हैं डायरेक्टली तो कौन कौन से एरियाज हैं बच्चा, देखिए आप बैंकिंग, फाइनेंस, अकाउंटिंग जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सेल्स एंड मार्केटिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ऑपरेशन, एचआर है, लॉजिस्टिक है, टूरिज्म है, बिजनेस कम्युनिकेशन है, ट्रेड एंड कॉमर्स है, हेल्थ मैनेजमेंट है। तो आप वेरियस वेरियस फील्ड के लिए आप ट्राई कर सकते हैं। दो ऑप्शंस हैं आपके, पहला तो ये है अच्छे इंस्टीट्यूट से करते हैं तो कैंपस प्लेसमेंट आपका हो जाता है, नहीं होता है तो दूसरा ऑप्शन हमारे पास क्या है, अपने रिज्यूम एक तैयार करो, बायोडाटा एक तैयार करो, और जितने भी नौकरी पोर्टल्स हैं, नौकरी डॉट कॉम है या फिर शाइन डॉट कॉम है, टाइम्स जॉब है, इंडीड डॉट कॉम है, इनमें अपने रिज्यूमे पोस्ट करिए और वेरियस वेरियस पोजीशंस के लिए अप्लाई करिए, इंटरव्यूज वगैरह में बैठिए, इंटरव्यूज वगैरह की तैयारी करिए और आपकी अच्छे खासे लेवल पे जॉब लग जाती है। इनिशियल सैलरी आपकी फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड रहती है। तो ये एक रीजनेबल फीस स्ट्रक्चर है जिसको आपको मद्देनजर रखना है। बेवकूफ़ों की तरह एक्सपेक्ट मत करना कि पचास हज़ार की जॉब लगेगी तभी मैं जॉब करूंगा, नहीं तो नहीं करूंगा। ऐसा अगर आप करेंगे तो हो सकता है ज़िंदगी भर आपको घर बैठना पड़े, क्योंकि इंडिया में पे स्केल फ्रेशर लेवल पे थोड़ा कम है।
यही पे स्केल आपका प्लस थ्री ईयर के एक्सपीरियंस के बाद हो जाएगा अगर आप अपने काम में अच्छे बनते हैं, अच्छी पोजीशन में करते हैं और अच्छी कंपनी को ज्वाइन करते हैं। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? छोटा सा वीडियो रखेंगे, फालतू की बातें नहीं करेंगे। तो समअप करते हैं आज के वीडियो को। तो हमारे पास बेसिकली दो मोटे मोटे ऑप्शन है, या तो आगे पढ़ें या नहीं पढ़ें। अगर आपको पढ़ना है, पढ़ना मतलब इन द सेंस है कि आपको सही में लगता है कि मुझे अभी जॉब नहीं करना चाहिए, मेरी फैमिली की रिक्वायरमेंट नहीं है अभी जॉब, तो मुझे आगे और मास्टर्स लेवल के कोर्सेज करने हैं या फिर स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज करने हैं। मैंने ये आपको ऑप्शन दे दिया है, ये काफ़ी एक ईजी ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। आगे पढ़ने का एक ईजी ऑप्शन है। डिग्री कोर्सेज ईजी हैं, ये रिलेटिवली बच्चा हार्ड कोर्सेज हैं, इनको मैं हार्ड की कैटेगरी में रखूंगा, ठीक है। ये इजी हैं, ये हार्ड कोर्सेज हैं। अगर आप अच्छे हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं, ठीक है, अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हैं तभी ये कोर्सेज करिएगा, नहीं तो आपके मतलब का ये चीज़ें नहीं है। ये कोर्सेज हर एक बच्चा कर सकता है, बहुत ही ईजी हैं और ये रिकमेंडेबल है मेरी तरफ से कि इनमें से एक कोर्सेज तो या वेरियस कोर्सेज आपको करने चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जाके ऐड ऑन होते हैं आपके फ्यूचर में, आगे जाके कैरियर में, कब किस फील्ड की नॉलेज काम आ जाए, यू नेवर नो, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब के लिए सिर्फ वही बच्चे जाएं, सिर्फ वही बच्चे जाएं जो पढ़ाई में बहुत ही अच्छे हों, या फिर आप S T S C background से बिलोंग करते हों, तब भी थोड़े बहुत अगर पढ़ाई में अच्छे हैं तो आराम से आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। अगर आप जनरल वाले हैं तो पढ़ाई में अगर आप बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छी रीजनिंग है, मैथमेटिक्स है, इंग्लिश है, तभी आपको गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करनी है, नहीं तो बहुत मुश्किल है। पॉइंट वन परसेंट सिलेक्शन के चांसेस हैं आपके, टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। और जॉब के लिए उनको जाना है जिनको आगे पढ़ाई नहीं करनी है, तो आप वेरियस वेरियस रिक्रूटमेंट एरियाज में ट्राई कर सकते हैं। कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि BBA फाइनेंस से कर रखा है तो फाइनेंस में ही जॉब आपको करनी है, नहीं। अगर आप BBA ग्रेजुएट है तो आप किसी भी लेवल की एग्जीक्यूटिव पोजीशन पे या असिस्टेंट लेवल पोजीशन में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है। चलिए, आपने मुझे अपना इतना कीमती समय दिया उसके लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.